आज की वीडियो में बात करेंगे 5 best dishwashers जो अपका टाइम बचाने के साथ साथ electricity और पानी दोनों को भी बचाएगा dishwashers क्यों लेने चाहिए? हम सब जानते हैं बरतन धुना एक पेन है और वो काम को करने के लिए कम से कम अगर इंडियन कीचिन की बात करें तो दिन के देड़ से दो घंटे तो चले ही जाते हैं अगर हम मेड की help लेते हैं फिर भी 100% cleaning का कोई assurance नहीं रहता है और मेड के time के हिसाब से हमें काम करना पड़ता है आपको पता है बरतन धोने के लिए जो sponges use किये जाते हैं उसमें भी कितने सारे bacteria spun up ते रहते हैं वैसे तो हमें frequently उनको change करना चाहिए बट unfortunately हम ऐसा कर नहीं पाते हैं नहीं करते हैं ना जब मेड बरतन धोए तो अच्छी तारह rinse ना होने की वज़ा से बरतन पर detergent छूट जाना वगेरा common causes हैं जिससे हम जाने अंजाने में हेल्थ का नुकसान कर देते हैं यही सब प्रॉब्लेम से डीश वॉसर हमें आजादी दिलाता है और unbelievable hygienic cleaning बरतनों को देता है यह machine 70-80 degree celsius temperature पर बरतनों को धोता है और 99.99% bacteria's को मार देता है अगर आप भी अपने परिवार के लिए hygiene को priority देते हैं तो dishwasher will be best option for you टॉप 5 dishwasher 2023 के लिसमें नंबर 5 पर है फेबर का 12 प्लेस सेटिंग dishwasher नियो ब्लैक कलर और stainless steel body के साथ इसमें washing machine की तरह अलग-अलग 6 wash programs मिल जाते हैं जो intensive, self clean, eco, 90 minimum, glass और rapid जो अलग-अलग तरह के wash के लिए use कर सकते हैं For example, glass के बरतन delicate होने की वज़ा से उसके लिए specific count time की cycle use की जाती है इसी तरह, ज्यादा oil वगेर है तो intensive program select करके अच्छी wash quality ले सकते हैं बड़े बरतन, जैसे कि pressure cooker, बड़े पतीले या कड़ाई के लिए आप racks को adjust कर सकते हैं यह racks adjustable होते हैं और यह machine एक cycle में 12-17 लिटर पानी यूज करता है और वो आप कौनसा cycle select करते हैं उसके उपर भी depend करता है और electricity 1-1.5 kWh पर अवर यूज करता है Salt और rinse add खतम हो जाने पर वो आपको indicate करता है इसका energy rating A++ है जो करी 12% energy consumption कम करता है और अगर आप manually बरतन दोते हैं तो करी 50-60 लिटर पानी यूज होता है जबकि Faber का ये machine सिर्फ 10 लिटर पानी में 69 degrees Celsius temperature वाले पानी का यूज करके hygienic तरीके से बरतनों को दोता है इस machine में half load function की वज़े से थोड़े वरतन भी आप wash कर सकते हैं डिले start बहुत ही अच्छा option है इसको use करके आप अपने schedule के हिसाब से machine को चला सकते हैं इसके कौन की बात करूँ तो electricity जाने के बाद ये दोबारा वही से cycle को resume नहीं करता है वह दोबारा start करता है तो अगर आपके area में frequently electricity का problem है तो इसे आप ignore कर सकते हैं दो साल की overall warranty और पांच साल की rust per warranty के साथ वीडियो बनाते समय इसका price है 24,900 जो 12 प्लेस सेटिंग के लिए काफी अच्छा price है इसका link में description box में दे रूँगी जिससे क्लिक करके आप current price चेक करके buy भी कर सकते हैं डिश वोसर के list में number 4 पर है IOP Neptune VX 12 प्लेस सेटिंग और silver color के साथ यह एक ऐसा brand है जिसके service almost हर city में मिल ही जाते है इस model का energy rating A++ है और energy consumption 1.16 kWh है water consumption 9 liters per cycle और noise level 49 dB है हम 50 dB तक noise level consider कर सकते हैं तो इसमें भी काफी silent wash ही मिलेगा इसमें wash arms मिल जाते हैं दो wash arms जिसका मतलब एक lower wash arm और दूसरा middle wash arm दोनों मिलकर पानी से spray करते हैं जिसकी वज़ा से बरतन थोरोली clean हो जाते है 70 degree Celsius hot water use करके वो बरतनों में से 99.99% jumps निकाल देता है और tail, masala वगेर के ताग भी अच्छे से निकाल देता है इसका power steam बरतनों को dry कर देता है जिससे आपको manually कपड़ा लेकर उन्हें dry करने की ज़रुरत नहीं पड़ेगी इस machine में smart sensor अपने आप food particles और बरतनों को ध्यान में रखकर wash program उसका time और intensity सिलेक कर लेता है इसके basket adjustable होने की वज़े से हम कोई भी size और shape के बरतनों को set कर सकते हैं कभी बरतन कम है तो half load function को use करके same quality hygiene wash ले सकते हैं 8 wash programs, LED indicator, push control और stainless steel body के साथ या Indian kitchens के लिए best option हो सकता है 2 साल की overall warranty और 8 साल spare parts support के साथ वीडियो बनाते वक्त इसकी price है 38,758 रुपीज इन सारे products को research करना बीना bias कम budget हो या ज्यादा budget हो उन सब को ध्यान में रखकर अच्छी quality products ढूणना और वो सब best में से 5 best ढूणना बहुत मैनत का काम है आपका एक like हमें ऐसे ही आपके shopping experience को आसान करने वाले और videos बनाने के लिए encourage करता है चैनल को subscribe करके bell icon को भी प्रैस कर दीजेगा जिससे हमारा motivation बढ़ता रहे और YouTube का algorithm जिनको इस वीडियो की जरुरत है उन तक उसको पहुंचाता रहे जिब अब हमारे दीए गए links से कोई भी products buy करते है हमें उसमें से छोटा सा commission मिलता है वो भी बेना आपके price को affect किये जिससे हमारे चैनल को grow होने के लिए काफी help मिल जाती है तो I will appreciate your support to us Comfy dishwasher की list में नंबर टीन पर है बोद्रेज इयोन डिश्वाशर, 13 प्लेश सेटिंग और A++++ energy rating के साथ इस machine में 9 wash programs मिल जाते है प्री wash, jet wash, quick 13, eco mode, super 15, dual pro wash, hygiene, smart wash और steam wash ये सब wash प्रोग्राम में machine अलग-अलग temperature के पानी का use करता है इसका noise level 46 dB है जिससे हमें daily chores में कोई disturbance नहीं ह इसकी smart wash technology से sensors बरतनों को clean करने के लिए कितना पानी चाहिए और कौन सा wash cycle चाहिए वह अपने आप select कर लेता है और जो बरतन ज्यादा oil या मसाले वाले होते हैं उनके लिए 70 degree Celsius temperature पर cleaning देता है और steam wash ज्यादा oily sticky बरतन होते हैं उनके लिए best option बन जाता है इवन यह steam वाला option delicate crockery के लिए भी suitable है यह एक eco wash machine में 9 liter पानी यूज़ करता है और इसका jet wash program सिर्फ 14 minutes का है जो ज्यादा गंदे ना हो ऐसे बरतनों को या तो सिर्फ rinse की ज़रुरत हो उनके लिए अच्छा option हो सकता है इसमें एक antibacterial filter भी दिया गया है जो अंदर के cabinet में किस इसी भी तरह के bacteria को पनपने नहीं देता है और auto door open यह function जब wash cycle खतम हो जाता है तो अपने आप door को थोड़ा सा open कर लेता है जिसकी वज़े से गरम steam बाहर निकल जाती है और बरतन सुखने के लिए कोई energy use नहीं करने पड़ती है मेरे कहाया से यह बहुत ही अच्छा option है और यह feature के cons के बात करूँ तो अगर घर में छोटे बच्चे है यह पैट है तो यह option risky हो सकता है इस machine में BLDC inverter technology का use किया गया है जिससे पानी, electricity और time तीनों बच जाते है यह dishwashers stainless steel interior door और body के साथ आता है और अगर आपके area में hard water आता है तो इसका water softener system उसके hardness level को optimize कर देता है अगर power cut हो जाए तो machine जहां रुका था वहीं से शुरू होगा, दो साल के overall warranty के साथ वीडियो बनाते वक्त इसका price है 33,990 Top 5 dishwashers in 2023 के list में number 2 पर है boss brand 13 place setting के साथ इस machine का level 52 dB है which is slightly higher than boundary line और इस machine में 6 wash programs और 3 options मिल जाते हैं जिसमें express sparkle program time को बचाता है half load option थोड़े परतन वो उनके लिए useful है और extra dry option परतन को अच्छे से dry कर देता है यह machine एक wash में average 10 liter पानी का use करता है और 60 minutes की साइटा में आपके परतनों को चम चमा देता है यह brand ने Indian kitchens को ध्यान में रखकर intensive कड़ाई program दिया है जिसमें पानी 70 degree Celsius गरम होकर कड़ाई पतीले वगेरा से चिकना हाट निकाल देता है और express sparkle program जो routine के बचान है ज्यादा गंदे नहीं है उनको 60 minutes में wash और dry दोनों कर लेता है यह एक अच्छा option है बिकोज कई बार घर में guest है या kitchen में ज्यादा काम है तो बरतन की continuous ज़रूरत पढ़ती रहती है तब अगर यह 2-3 घंडे का time ले तो थोड़ा मुश्किल हो सकता है इसमें बरतन कम होने पर half load option का भी use कर सकते है और additional cutlery box भी दिया गया है जिससे छोटी मुठी cutlery items उसी में set हो जाएगी और बाकी की जगह में आप बड़े बरतन रख सकते है डोजेज असिस्टन function डिस्वासर टेबलेट को dissolve करने में help करता है I guess यह बड़ी common चीज है कोल भी machine उसके टेबलेट को तो पिगलाएगा ही इसकी eco silence drive motor की वज़ज़ से power consumption कम होता है औ उनके अकोडी wash cycle को set करता है और पानी detergent और rinse aid को भी use करता है best service provide करने वाला यह brand इस machine पर 2 साल की comprehensive warranty और 10 साल की inner topper rust through warranty देता है वीडियो बनाते वक्त इसका price है 43,790 अगर budget allow करे तो आखे बंद करके यह brand पर trust कर सकते है top 5 dish washers के list में number 1 पर है LG 14 play setting वाला dish washer इस machine में 9 wash programs, true stream, quad wash, dual wash, quiet, turbo, auto eco, gentle और quick मिल जाते है dual wash में काच के delicate बर्दन और steel के भारी बर्दन एक साथ दो सकते है अभी तक हमने जितने भी machines देखे सब में 2 washing arms है पर यह machine में 4 washing arms मिलने की वज़ज़ से इसमें पानी का multitrational rotation मिल जाता है जिससे quad wash function से cleaning ज्यादा effective बनता है इसका turbo function सिर्फ एक घंटे में बर्दन को साफ कर देता है एक और noticeable चीज है इसका noise level जो 44 dB है जो comparatively काफी कम है कम बर्दन होने पर हम इसे half load पर भी चला सकते है इसके racks flexible होने के कारण आप कोई भी size और shape के बर्दन इसमें दो सकते है इसके inverted direct drive motor machine को quietly चलाती है और energy भी बचाती है और LG Think U app को download करके आप अपनी जवरत के हिसाब से personalized wash cycle set कर सकते हैं machine को regular clean करने के लिए आप machine clean reminder set कर सकते हैं जिससे वो हर 30 wash के बाद आपको remind कर आएगा दो साल की overall warranty और model पर 10 साल की limited warranty के साथ वीडियो बनाते वक्त इसके price है 52,990 कोई भी dish washer खरीदने से पहले आप ये buying guide ज़रू देख लेना जिससे आपके सारे doubts clear हो जाएंगे और आप अपने requirement समझ कर इसे खरीद पाएंगे इन सब भी models में से आप कौन सा dish washer खरीदने वाले है कमेंट करके ज़रू बताना अगर आपकी requirement कम capacity वाले machine की है तो उसमें best 8 play setting वाले model के link भी मैं description box में provide कर दूँगी आप उसे भी check कर सकते है चैनल को subscribe करके bell icon को भी प्रेस कर देना जिससे आप तक हमारे सब वीडियो सबसे पहले पहुँचते रहे मिलते हैं अगले value packed वीडियो के साथ तब तक अपना बहुत सारा खयाल रखे बाई बाई